Hello students, welcome back to my YouTube channel Study Together with Ratika, where we discuss science and maths content. आज के वीडियो में हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं क्लास सेवेंथ का chapter number 14 electric current and its effects. बहुत ही इंटरेस्टिंग चैप्टर है और इसको हम बहुत अच्छे से अपने डेली लाइफ एक्टिविटीज़ से रिलेट कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले इस चैप्टर में हम लोग देखेंगे, इस चैप्टर के नाम को पहले समझते हैं, what is electric current. ठीक है, ये तो हम लोग समझेंगे ही करंट क्या होता है, और उसके इफ़ेक्ट्स को देखेंगे। अच्छा, अब करंट के इफ़ेक्ट्स हमारे लिए यूज़फुल है या हार्मफुल है, हम ये सारी चीज़ों को देखेंगे कि उसके इफ़ेक्ट्स को हम कैसे करके यूटिलाइज़ करते हैं अपने डेली लाइफ एक्टिविटीज़ से। ठीक है, अब Electric Current क्या होता है, जिसको यूज़ करके हमारे घर की लाइटें जलती हैं, हमारे घर में फ़ैन चलते हैं, या जितने भी अप्लायंसेस होते हैं उन सबको हम यूज़ करते हैं because of this electricity. ठीक है, अब हम देखते हैं कि Electric Current एक्चुअली होता क्या है। तो Electric Current कंडक्ट होता है जब किसी भी एटम में इलेक्ट्रॉन्स का मूवमेंट होता है। अभी इलेक्ट्रॉन्स होते क्या है, देखिए कोई भी ऑब्जेक्ट है, चाहे आप एक पेन ले लीजिए, ठीक है, एक पेन ले लीजिए, एक पेंसिल ले लीजिए, एक बॉक्स ले लीजिए, हर चीज़ दुनिया में जितनी भी है सब कुछ छोटे छोटे पार्टिकल्स से बनते हैं जिनको हम कहते हैं एटम्स। ठीक है, इन एटम्स में होते हैं इलेक्ट्रॉन्स। इलेक्ट्रॉन एक छोटा सा पार्टिकल होता है। ठीक है, एटम्स का एक पार्टिकल होता है इलेक्ट्रॉन। अब ये इलेक्ट्रॉन जब मूव करना स्टार्ट कर देता है, ठीक है, जब ये ऐसे ऐसे करके मूव करना स्टार्ट कर देता है तो हम क्या कहते हैं कि Electric Current फ्लो कर रहा है। अब ये जो इलेक्ट्रॉन मूव करते हैं, ऐसा नहीं है कि ये हर ऑब्जेक्ट में मूव करते हैं, ये कुछ गिने चुने मेटल्स में या कुछ गिने चुने ऑब्जेक्ट्स में मूव करते हैं जिनको हम कहते हैं कंडक्टर। ठीक है, ये आपने क्लास सिक्स में भी पढ़ा होगा कि ऐसे ऑब्जेक्ट्स जिसमें से Electric Current को पास किया जा सकता है उसको हम कहते हैं गुड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी। ठीक है, अब इस चैप्टर को हम स्टार्ट करेंगे इस चीज़ के साथ कि बूझो और पहेली ने एक सर्किट बनाया कि करंट जो फ्लो कर रहा है किस तरीके से फ्लो कर रहा है, किस किस डायरेक्शन में, किस किस तरफ जा रहा है, इसका एक पूरा डायग्राम बनाया है जिसको हम कहते हैं सर्किट डायग्राम। ठीक है, ये रहा। तो इसमें हमें दिखाई देता है एक है यहाँ पे सेल, ये सेल थ्रू वायर कनेक्टेड है एक नेल के साथ। इसके बाद आता है हमारे पास एक ये key, again we have this nail, then we have this bulb which is actually glowing. और इस uh, पूरे सर्किट को कंप्लीट कर रहा है ये कि कनेक्ट कर रहा है इस सेल को इस बल्ब के साथ। ठीक है, तो ये सारी चीज़ें जो हमने डायग्राम्स बनाए हैं, ये तो हमने डायग्राम एक बार बना लिया, लेकिन हर बार इस कंप्लीट डायग्राम को बनाना पॉसिबल नहीं है, that will be time consuming. इसलिए हम क्या करते हैं, इन डायग्राम्स को कम्प्लीटली ना बना के हम इसके Symbols बना देते हैं। ठीक है, तो इलेक्ट्रिक का जो सर्किट डायग्राम होता है उसके सिंबल्स हम क्यों बनाते हैं? जिससे कि हमें बार बार वो डायग्राम्स ना बनाना पड़े और सिंबल्स को हर कोई समझता है, वर्ल्ड वाइड सेम सिंबल ही यूज़ होता है, तो उस सिंबल को कोई और भी ईजिली समझ पाए। तो ये सारे हैं हमारे इलेक्ट्रिक कंपोनेंट्स जो कि एक सर्किट के अंदर होते हैं, ठीक है। तो हम देखते हैं बहुत सारे अलग अलग टाइप के इलेक्ट्रिक कंपोनेंट्स होते हैं और उनके अलग अलग सिंबल्स होते हैं। जैसे कि ये जो सेल यहाँ पे बनाया हुआ है, इसी सेल को हम शो करेंगे इस सिंबल से, ठीक है। एक तो होगी इसमें लॉन्गर लाइन और एक होगी शॉर्टर लाइन, ठीक है। And both of these are parallel to each other, but you will notice कि ये जो छोटे वाली लाइन है ना, this is thicker than the longer one. ये छोटी वाली लाइन लंबे वाले से मोटी है, ठीक है। ये लंबे वाली line shows positive terminal and this छोटे वाली लाइन शोज नेगेटिव टर्मिनल, ठीक है। तो ये तो सिंबल है एक सेल का। Now there are many batteries used in different types of appliances, ठीक है। फॉर एग्जांपल हमारे जैसे रिमोट होता है, है ना, एसी का रिमोट हो गया, टीवी का रिमोट हो गया, इनमें बैटरी यूज़ होती है, सेल नहीं यूज़ होता है। Now what is battery? एक सेल से ज़्यादा सेल्स अगर यूज़ होंगे तो उसको हम कहेंगे बैटरी, मतलब ग्रुप ऑफ सेल्स। तो हम इसको कैसे शो करते हैं? This is one cell, this is दूसरा सेल, दिस इज तीसरा सेल। तो इस तरीके से मोर देन वन सेल जब एक ग्रुप बनाते हैं उसको हम कहते हैं बैटरी, ठीक है। तो प्लस माइनस से कनेक्टेड है, ये माइनस प्लस से कनेक्टेड है, अगेन प्लस माइनस से कनेक्टेड है। इस तरीके से करंट का फ्लो कॉन्टिन्यूस रहता है। तो ये तो बात रही symbol of cells and batteries, ठीक है। आगे हम देखेंगे स्विच का। हमारे घर में स्विच हम यूज़ करते हैं, उसको जब हम ऑन करते हैं तो स्विच लाइट ऑन हो जाता है और जब ऑफ़ करते हैं तो लाइट ऑफ हो जाता है, ठीक है। तो स्विच के लिए भी हमारे पास अलग अलग सिंबल होते हैं। तो चलिए हम इस टेबल की हेल्प से सारे सिंबल्स को समझ लेते हैं। ये है इलेक्ट्रिक सेल जो मैंने अभी आपको बताया है। Then this is electric bulb. अगर ये ग्लो कंडीशन में होगा, मतलब ग्लो कर रहा होगा, जल रहा होगा, तो इसके ऊपर ऐसे ऐसे छोटी छोटी हम लाइंस लगाएंगे, ठीक है। This shows that the bulb is glowing, ठीक है। Now this is switch on position. मैंने अभी आपको बोला स्विच ऑन होगा। जब स्विच ऑन होता है तो सर्किट कंप्लीट हो जाता है। जैसे कि आप इस डायग्राम में देख सकते हैं, सारे के सारे कंपोनेंट्स यहाँ पे कनेक्टेड है, ठीक है। अगर मैंने इस वाले वायर को यहाँ से हटा दिया तो ये कैसा हो जाएगा, ये यहाँ पे ये पिन होगा, बट ये वायर इसके साथ कनेक्टेड नहीं होगा, बाकी सारी चीज़ें कनेक्टेड है। तो इसका मतलब Electric Current यहाँ से यहाँ तक फ्लो नहीं होगा। This means that the switch is off position, ये ऑफ होगा और ऑफ को हम इनकम्प्लीट भी कहते हैं, ठीक है, या हम इसको ओपन सर्किट भी कहते हैं। जब ये सर्किट ओपन रहेगा तो Electric Current का फ्लो नहीं होगा and therefore this bulb will not glow. लेकिन इस सिचुएशन में क्या दिखाया गया है, यहाँ पे सर्किट कंप्लीट है, दिस इज क्लोज्ड पोजीशन, ठीक है। क्लोज्ड होने की वजह से पूरा Electric Current फ्लो कर रहा है, जिसकी वजह से बल्ब ग्लो कर रहा है, राइट।
तो यहाँ से हमको समझ में आता है this is on condition, या आप इसको कह सकते हैं क्लोज्ड सर्किट। इस टाइप के सर्किट को आप कहेंगे क्लोज्ड सर्किट या कंप्लीट कहेंगे हम इसको, राइट। और अगर हम बात करते हैं ऑफ पोजीशन की, तो आप यहाँ पे देख के समझ सकते हैं Electric Current यहाँ से यहाँ पे तो फ्लो करेगा, लेकिन ये Electric Current यहाँ से यहाँ पर फ्लो नहीं करेगा, and that is why this is known as open circuit, ठीक है, या इनकम्प्लीट भी आप इसको कह सकते हैं। और ऐसे सिचुएशन में कोई भी बल्ब या कोई भी अप्लायंस आपका ऑन नहीं हो पाएगा। Okay, then this is battery. आपको पता है एक सेल, उसके बाद अगर दूसरा सेल है तो इसको हम एक ग्रुप ऑफ सेल्स को कह देते हैं battery. Then this is wire, जो कि मेन लिंक है, जो कि पूरे करंट को हर जगह कैरी करता है, ठीक है। तो this is wire को हम ऐसे ही सिंपल लाइन से शो करते हैं। हमने कुछ ऐसे डिवाइसेस देख लिए हैं जिनमें सेल्स नहीं बैटरीज यूज़ होती है, लेकिन ये एक के बाद एक सेल्स जो लगी हुई होती है, मतलब इनका जो प्लेसमेंट होता है वो कैसे होता है, ये कैसे प्लेस्ड होती है। भाई या तो ये तरीका हो सकता है कि एक ये सेल है, इस सेल के पास ही दूसरा सेल लगा हुआ हो, ठीक है, या तो ये मेथड हो सकता है that the cells are arranged one after the other, तो Electric Current यहाँ से करंट फ्लो कर रहा है, ठीक है। लेकिन ऐसी भी सिचुएशंस होती है जिसमें प्लेसमेंट ऐसे नहीं होता है, the cells are kept parallel to each other. ऐसे सिचुएशन में आपको पता है पॉजिटिव ये है, ये नेगेटिव है, ये भी पॉजिटिव है, नेगेटिव है, तो नेगेटिव पॉजिटिव के साथ कैसे कनेक्टेड होगा? तो फर्स्ट वाला जो सेल है वहाँ पे कुछ मेटल का स्ट्रिप होगा, सेकंड वाला जो सेल है उसमें भी मेटल का स्ट्रिप होगा, और यहाँ पे एक वायर होगी that will be connecting both the metal strips, जिसकी वजह से current will flow from this negative terminal to the positive terminal, and therefore यहाँ से यहाँ पर इस तरीके से एक के बाद एक सेल्स में करंट फ्लो होता रहेगा, and therefore the appliance will be switched on जब हम अपने रिमोट को यूज़ करेंगे, ठीक है। तो आप यहाँ पे डायग्राम से देख सकते हैं, यहाँ पे अब बैटरी ऑफ टू सेल्स और यहाँ पे बैटरी ऑफ फोर सेल्स, लेकिन आप देखिए यहाँ पे देखिए ये है positive, this one is negative, again this one is positive, तो ये नेगेटिव पॉजिटिव के साथ कनेक्टेड है, ठीक है। Similarly this is positive terminal, this one is negative. ये जो वायर है ये कनेक्ट कर रही है पॉजिटिव टर्मिनल को नेगेटिव के साथ, राइट। यहाँ पे भी अगर आप देखें ये है positive and this one is negative, क्योंकि यहाँ पे हमने सेल को ऑपोजिट डायरेक्शंस में रखा हुआ है तो ये वायर पॉजिटिव को नेगेटिव के साथ ही कनेक्ट कर रही है। तो हमें समझाने का मेरा मतलब ये है कि जब भी हम सेल्स को प्लेस करते हैं तो पॉजिटिव को नेगेटिव के साथ कनेक्ट करके ही रखना है, तभी करंट का फ्लो होगा और हमारा जो अप्लायंस है वो ऑन या ऑफ होगा, ठीक है।
तो अब हम देखते हैं यहाँ पे सेल होल्डर है या दूसरे टाइप का सेल होल्डर है। यहाँ पे आप देखिए एक के बाद एक सेल्स लगाए हुए हैं। इसको हम कैसे होल्ड कर सकते हैं? बाय प्लेसिंग दिस प्लेट। यहाँ पे मेटल की प्लेट है, इसको हम इस तरीके से लगाएंगे कि सेल्स इसके अंदर ही रहेगा, इससे बाहर नहीं निकलेगा। Whereas this is one more arrangement जिसमें एक सेल के लिए जगह यहाँ पर है और दूसरे सेल के लिए जगह यहाँ पर है। अब आपको यहाँ पे कुछ मेटल प्लेट नहीं दिखाई दे रहा है, लेकिन वो अंदर ही अंदर यहाँ पे मेटल प्लेट्स होते हैं जो कि कनेक्टेड होते हैं दूसरे वाले साइड से, जिसकी वजह से हमारे जितने भी सेल्स होते हैं वो आपस में कनेक्टेड रहते हैं। ठीक है, now we have this activity 14.1। इसमें क्या करना है, तो दिस इज़ electric circuit जिसमें हमने एक सेल यूज़ किया है। यहाँ पे हमारे पास एक की है और यहाँ पे है हमारे पास एक बल्ब। ठीक है, ये हमारा एक्चुअली स्विच भी शो कर रहा है जो कि एक कंप्लीट जो अरेंजमेंट है वो शो कर रहा है। ठीक है, हम देखते हैं जैसे ही ये क्लोज्ड सर्किट है तो यहाँ पे बल्ब ग्लो कर रहा है। अब इसी का अगर हमें सर्किट डायग्राम बनाना है तो हम क्या करेंगे, हम कुछ इस टाइप का डायग्राम बनाएंगे। यहाँ पे एक सिंगल सेल है तो we will show this by a diagram. यहाँ पे हमारा स्विच है, ठीक है, ये वाला जो स्विच है ये ऑन कंडीशन में है, that is why this, this bulb is glowing. ठीक है, अब इस एक्टिविटी में क्या क्वेश्चन पूछ रहे हैं, let's see that. Copy this electric circuit in your notebook. Make also circuit diagram of this circuit using symbols for the various electric components. तो हमने डायग्राम बना लिया है। Is your diagram similar to the one shown? तो ये आपको अपने नोटबुक में एक्चुअली बनाना है, ठीक है, और उसके बाद देखिएगा कि आपके बुक के साथ मैच कर रहा है या नहीं। It is much easier to draw a circuit diagram using symbols. Therefore, we generally represent an electric circuit by its circuit diagram. क्योंकि symbols को यूज़ करना बहुत ईजी है, जल्दी हो जाता है, इसलिए सर्किट डायग्राम बनाना भी बहुत सिंपल होता है। ठीक है, Figure 14.9 shows another circuit diagram. Is it identical to the circuit diagram shown in figure 14.8? In which way is it different? अच्छा, हमें देखना है कि 14.9 में जो ये डायग्राम है, this is different from 14.8, और ये डिफरेंट क्यों है? Because we are able to see here that this is open circuit. ठीक है, ये स्विच ऑफ पोजीशन में है, that is why this bulb is not glowing. ठीक है, Would the bulb glow in the electric circuit? Recall that the bulb glows only when the switch is in the on position. तो ये मैंने आपको पहले ही समझा दिया है कि अगर हमारा जो सर्किट है वो क्लोज्ड पोजीशन में होगा, क्लोज्ड मतलब ये वाला पोजीशन, तो बल्ब ग्लो करेगा। अगर वो open circuit होगा तो बल्ब ग्लो नहीं करेगा। तो आपको ये पता ही होगा फिलामेंट क्या होता है। हमारे बल्ब के अंदर ना एक छोटी सी वायर टाइप की होती है, छोटी सी बिल्कुल, that is known as filament. ठीक है, वो जब हीट हो जाता है, जब वो गर्म हो जाता है Electric Current पास होने की वजह से, तो उसकी गर्मी की वजह से वो हीट प्रोड्यूस करता है, वो लाइट प्रोड्यूस करता है, जिसकी वजह से हमारा बल्ब ग्लो करता है। अगर हमारे बल्ब के अंदर का फिलामेंट ही फ्यूज़ हो जाए या वो टूट जाए तो वो बल्ब किसी काम का नहीं है। ठीक है, तो इसी चीज़ को हम Heating effect में पढ़ेंगे। We are going to start heating effect of electric current. इस टॉपिक को समझाने के लिए सबसे पहले we will see activity 14.2। तो इसमें हमें क्या करना है, एक डायग्राम देखना है, ठीक है। टेक एन electric circuit, जिसमें हम एक सर्किट में एक इलेक्ट्रिक सेल लेंगे, ठीक है। इलेक्ट्रिक सेल का सिंबल ऐसा होता है, अ बल्ब, बल्ब का सिंबल ऐसा होता है, ठीक है। अ स्विच, तो स्विच को हम ऐसे करके ड्रॉ कर देंगे, ठीक है। अब I don't know ये ऑफ है या ऑन है, तो हम इसको रीड करने के बाद देखेंगे, ठीक है। एंड कनेक्टिंग वायर्स, तो with the help of wires हमने इसको ये डायग्राम ड्रॉ कर लिया है। Make an electric circuit as shown in figure 14.9। This activity has to be done using only one cell. तो हमने एक ही सेल बनाया है। I hope आपको याद होगा कि एक सेल से ज़्यादा अगर हम यूज़ करते हैं तो उसको हम बोलते हैं बैटरी, ठीक है। Keep the switch in the off position, does the bulb glow. तो ये तो हमारे पास ऑफ पोजीशन में ही है, राइट। तो जब ऑफ होता है तो वो होता है open circuit. तो अभी ये ऑफ है, ये बल्ब भी ग्लो नहीं कर रहा है। टच द बल्ब, तो हम इस बल्ब को टच करके देख सकते हैं। Now move the electric switch to the on position and let the bulb glow for a minute और सो। तो अब हम इस स्विच को ऑन कर देंगे and we will see that the bulb will start glowing, ठीक है। जैसे ही स्विच ऑन होता है और बल्ब ग्लो होना स्टार्ट करता है, हम क्या करेंगे, एक मिनट तक उसको ग्लो होने देंगे। And after that, after switching it off, हम दोबारा इस बल्ब को चेक करेंगे and we will see if there is any difference. तो अब जब हम इसको टच करेंगे we will find that it will become हल्का सा बिल्कुल गर्म, राइट, वार्म हो जाएगा। बहुत ज़्यादा गर्म नहीं बोल सकते because we have switched on just only for 1 minute, ठीक है। अगर हम और ज़्यादा टाइम देंगे तो ये और ज़्यादा गर्म हो जाएगा, but we need not do so, ठीक है। ये एक्टिविटी वैसे भी आप किसी गाइडेंस, किसी गाइड के अंडर में ही करें, अगर मदर या फादर है घर पे तो ही आप करें, ठीक है। ज़्यादा गर्म को टच करना भी सही नहीं है, ओके। तो अभी ये गर्म क्यों हो गया है ये देखते हैं। तो जब किसी वायर से या किसी कंडक्टर से electric current पास होता है तो उसमें से दो टाइप के इफ़ेक्ट्स प्रोड्यूस होते हैं। एक होता है heating effect and the second one is magnetic effect. तो because हमने इस, अ, बल्ब के थ्रू electric current को पास किया है और ये बल्ब हो गया है गर्म क्योंकि ये Heating effect शो कर रहा है, ठीक है। ऐसा ही एक और एक्टिविटी हम लोग देखेंगे अभी। तो now let's see activity 14.3। Make a circuit as shown in figure 14.10। तो इस एक्टिविटी में हमें ऐसा सर्किट बनाना है जिसमें we have taken one cell, यहाँ पे हमारे पास एक स्विच है जो कि ऑफ पोजीशन में है, right. We have two nails and the wire that we are going to use here is nichrome wire. ये एक टाइप की वायर होती है जिसकी एक स्पेशलिटी होती है। ये वायर जितनी ज़्यादा जल्दी गर्म होता है उतनी ज़्यादा जल्दी ये ठंडा भी हो जाता है, राइट। तो ये नाइक्रोम वायर की स्पेशलिटी होती है।
नाइक्रोम वायर को हम लोग नॉर्मली यूज़ करते हैं अपने लेबोरेटरीज़ में, ठीक है। अच्छा, अब हम लोग ये देखते हैं नाइक्रोम वायर हमें मिल कहाँ से सकता है। तो जो इलेक्ट्रिक की शॉप्स होती हैं, ठीक है, जो भी इलेक्ट्रीशियंस होते हैं उनकी जो शॉप होती है वहाँ पे हमको नाइक्रोम की वायर मिल सकती है। जो भी उनके डिस्कार्डेड कॉयल होंगे, जो भी मतलब बेकार हो गए हैं कॉयल, उनमें से वो निकाल के दे देते हैं, ठीक है। अब आप जब इसको में से पोजीशन को इसको ऑन करके जब हीट फ्लो करवाएंगे, you will find that this nichrome wire it will become hot, ठीक है। हमें हॉट तो देख के नहीं पता चल सकता है, लेकिन ये वायर ना बिल्कुल रेड हो जाता है जब ये गर्म होता है। अब आप स्विच ऑफ करके जैसे ही इस वायर को टच करेंगे, you will find that the wire has become hot. ज़्यादा देर तक ये गर्म नहीं रहेगा, ये जल्दी से ही ठंडा भी हो जाएगा, जैसे कि मैंने अभी आपको समझाया था, ठीक है। अब जितने बार भी इसको ऑन करेंगे उतने बार ये गर्म हो जाएगा, जितने बार भी इसको ऑफ करेंगे ये ठंडा हो जाएगा। इसी को हम कहते हैं heating effect of electric current. Means जब हम Electric Current पास करते हैं किसी कंडक्टर से तो वो गर्म हो जाता है, ठीक है। अब हम ये भी देखते हैं कि क्या हमारे पास कुछ ऐसे अप्लायंसेस हैं जिनमें Heating effect प्रोड्यूस होता है और उसको हम यूज़ करते होंगे। तो उसमें से सबसे बेस्ट एग्जांपल है हमारा रूम हीटर, ठीक है। जो हीटर हम लोग रखते हैं अपने रूम के अंदर, जहाँ पे बहुत ज़्यादा ठंडा होता है ना, मतलब ठंड पड़ती है, वहाँ पे रूम्स ठंडे हो जाते हैं बहुत ज़्यादा, तो रूम हीटर काम आता है। इसमें आपको ये वायर डेफिनेटली दिख रही होगी, this is known as coil. ये जो अंदर यहाँ पे बना हुआ है, this is known as coil. ये कॉइल कुछ और नहीं होता है, ये वायर ही होती है, लेकिन इसको बहुत ज़्यादा ट्विस्टेड वे में लगाया जाता है सो that ज़्यादा से ज़्यादा लंबी लेंथ की वायर हम इस छोटे से हीटर के अंदर इंसर्ट कर पाए। तो इस वायर को इस तरीके से लगाया जाता है जिससे कि ज़्यादा से ज़्यादा आप इसमें देखिए, इसमें कितनी ज़्यादा लेंथ हम यूज़ कर रहे हैं, राइट। तो इसी तरीके से वायर बहुत सारा ले लिया जाता है and in order to increase its surface area, तो बहुत बड़ा हमारे पास सर्किट सा बन के आ जाता है इस तरीके से। जितना ज़्यादा वायर की लेंथ होगी उतना ज़्यादा उसमें से Electric Current प्रोड्यूस होगा या फ्लो करेगा और उतना ज़्यादा ये हीट भी प्रोड्यूस करेगा, ठीक है। तो इसी को हम कहते हैं एलिमेंट, राइट। ये जो कॉइल होता है, ये जो कॉइल ऑफ वायर है, ये पूरा, this is known as element. Coil क्यों कहा जाता है? क्योंकि ये कॉइल फॉर्म में, ऐसे गोल गोल कॉइल फॉर्म में लगा हुआ होता है, ठीक है। अब यही सेम चीज़ देखते हैं हम अपने आयन में, जो हम इलेक्ट्रिक आयन अपने घर में यूज़ करते हैं कपड़ों को आयन करने के लिए, उसके अंदर भी एलिमेंट होता है, लेकिन वो ऊपर से हमको दिखाई नहीं देता है। उसको अगर हम खोलेंगे तो here we will be able to see this type of coil. इसी को हम कहते हैं एलिमेंट, जो कि Heating effect प्रोड्यूस करता है और जिसकी वजह से वो गर्म होने के बाद हमारे कपड़ों को बिल्कुल अच्छे से आयन कर देता है। इनमें बहुत सारे एग्जाम्पल्स अप्लायंसेस के हम देख सकते हैं, जैसे ये इमर्शन हीटर्स हो गए, hot plate, iron geysers, electric kettles आजकल बहुत ज़्यादा यूज़ में है। तो ये सारी चीज़ें क्या है, इनमें से जब हम Electric Current को पास करवाते हैं तो ये Heating effect प्रोड्यूस करता है, ठीक है।
Now let's see this bulb. तो इसमें ये ग्लोइंग फिलामेंट है, ये जो है ना, this is known as filament, जो कि फ़िलहाल ग्लो कर रहा है, ठीक है। ये जितना ज़्यादा जल्दी गर्म हो जाता है उसमें से ये हीट प्रोड्यूस करता है। इसी वजह से हम देखते हैं जब हम बल्ब अपने घरों में जलाते हैं तो रूम बहुत ज़्यादा जल्दी गर्म हो जाता है, राइट। इसीलिए आजकल बहुत सारे ऐसे ट्यूबलाइट्स और बल्ब्स आते हैं जिनको हम सी एफ एल्स बोलते हैं, एल ई डी बोलते हैं, जो बहुत कम अमाउंट में हीट प्रोड्यूस करते हैं, क्योंकि जितना ज़्यादा ये हीट प्रोड्यूस हो रहा है एक्चुअली उसमें से इलेक्ट्रिक सप्लाई ही ले रहा है वो, राइट। तो जब इलेक्ट्रिक सप्लाई बहुत ज़्यादा यूज़ होगी तो हीट प्रोड्यूस होगा। तो एक तरीके से आप बोल सकते हैं कि इस तरीके से इलेक्ट्रिसिटी का आप बहुत ज़्यादा लॉस कर रहे हैं, राइट। बहुत ज़्यादा Electric Current वो ले रहा है कोई भी बल्ब और हीट प्रोड्यूस कर रहा है। तो हमें इस तरीके से देखेंगे तो बहुत सारा बिल भी आता है। तो उस चीज़ को ओवरकम करने के लिए we use such C F Ls and L E D type of electric bulbs और ट्यूबलाइट्स, जिसमें बिल भी कम आता है और हीट भी बहुत कम प्रोड्यूस होता है। Now if we see the amount of heat produced, तो it will totally be dependent on the type of material that we are using, the length and thickness of the wire, ठीक है। तो अलग-अलग टाइप के जो वायर्स होते हैं वो अलग-अलग अमाउंट में हीट प्रोड्यूस करते हैं। तो हमें जितना हीट चाहिए उसके बेसिस पर अपने वायर्स को चूज़ कर सकते हैं, ओके। तो नॉर्मली जो हमारे घर में जो हम कॉपर की वायर यूज़ करते हैं, उसमें ऐसा नहीं होता है कि हम Electric Current पास करते हैं और उसमें से आ, हीट प्रोड्यूस हो रहा है या वो गर्म हो जा रहा है, ऐसा नहीं होता है, ठीक है। वो कुछ पर्टिकुलर ऐसे ही कंडक्टर्स होते हैं जिनको, जिनमें से जब हम Electric Current पास करते हैं तो वो हीट प्रोड्यूस करता है, जिनको हम एलिमेंट्स एक्चुअली कहते हैं, ठीक है। लेकिन बहुत बार ऐसा होता है कि अगर हम बहुत ज़्यादा Electric Current पास करते हैं किसी वायर के थ्रू, मतलब जब एक्सट्रीम में हम Electric Current पास करते हैं किसी वायर के थ्रू, तो क्या होता है, वो बहुत बार मेल्ट कर जाता है, ठीक है, मेल्ट कर जाता है और ब्रेक कर जाता है, टूट जाता है, जिसकी वजह से हमारे घर का फ्यूज़ उड़ जाता है, हम लोग बोलते हैं, राइट। तो फ्यूज़ का काम क्या होता है वो चीज़ हम लोग अब देखेंगे हमारी नेक्स्ट एक्टिविटी में, ओके। तो इस एक्टिविटी में भी हम लोगों ने एक्टिविटी 14.3 में जो सर्किट बनाया था उसी को यूज़ करना है। तो यहाँ पे साइड में आपको इमेज दिखाई देगी, but according to this activity we will have to use 4 cells, ठीक है, 4 सेल्स की हम एक बैटरी यूज़ करेंगे। तो हम एक सेल ना यूज़ करके 4 सेल्स यूज़ करेंगे। And instead of using nichrome wire we will take thin strand of steel wool. Steel wool शायद आपने देखा होगा, हमारे घर में किचन में यूज़ होता है यूटेंसिल्स को क्लीन करने के लिए, ठीक है। तो यहाँ पे आपको इमेज दिखाई दे रही है, यही है स्टील वूल। तो you see the strands of this steel wool is very thin, बहुत ही थिन होता है और ये बहुत कम टेम्परेचर को टॉलरेट कर पाता है, ठीक है। अब अगर रूम में कोई फ़ैन ऑन है तो फ़ैन को भी हम ऑफ कर देंगे। जैसे ही Electric Current इस स्टील वूल से पास होना स्टार्ट करेगा और फ़ैन भी अब ऑफ हो चुका है। उसको क्यों ऑफ किया है इसका भी रीज़न मैं आपको अभी समझाऊंगी। तो आप नोटिस करेंगे जैसे ही हम स्विच ऑन करेंगे थोड़ी देर Electric Current पास होगा, after that this steel wool will melt and break. देखिए यहाँ पे है ना, and why this fan has been switched off. आप देखिए जब बहुत ज़्यादा Electric Current पास होता है किसी कंडक्टर से, हीट प्रोड्यूस होती है। अगर हम फ़ैन ऑन रखेंगे तो वो हीट जो प्रोड्यूस हो रही है उसको ओवरकम कर जाएगा फ़ैन की वजह से, जिसको हमें ओवरकम नहीं करवाना है। हमको तो इफ़ेक्ट शो करना है, Electric Current ज़्यादा पास होने का जो इफ़ेक्ट होता है वो क्या होता है। That is why we are not switching it on, fan को अभी ऑन नहीं करेंगे। नाउ यू सी हियर, कुछ वायर्स ऐसी होती हैं जो कि करंट पास करने पे जल्दी से वो मेल्ट कर जाती है and after that it breaks. ठीक है, इसी टाइप के वायर्स को हम यूज़ करते हैं अपने इलेक्ट्रिक फ्यूज़ में। इलेक्ट्रिक फ्यूज़ क्या होता है, आपने अपने घर में देखा होगा इस टाइप का स्ट्रक्चर। मैं यहाँ पे डायग्राम में आपको दिखाती हूँ। ये देखिए, आप देखते हैं हर घर में होता है ये, बिल्डिंग्स में हम यूज़ करते हैं। ये एक फ्यूज़ होता है, ये इसीलिए लगाया जाता है जब बहुत ज़्यादा Electric Current पास होता है तो हमारा कोई अप्लायंस डैमेज ना हो जाए, उसमें कुछ शॉर्ट सर्किट्स ना हो जाए। इसीलिए क्या होगा, अगर Electric Current ज़्यादा पास होगा तो Heating effect ज़्यादा होगी, जिसकी वजह से अप्लायंसेस ख़राब हो जाती है। तो जैसे ही करंट ज़्यादा प्रोड्यूस होता है, इसका जो वायर होता है वो मेल्ट हो जाता है और ब्रेक कर जाता है, जो हमें इंडिकेट करता है that we need to switch it off. ठीक है, आपने नोटिस किया होगा कभी-कभी घर में हम एक ही सॉकेट में बहुत सारे अप्लायंसेस यूज़ कर लेते हैं। ठीक है, थ्री पन, जो थ्री पिन प्लग होता है उसको यूज़ करके। लेकिन ऐसा हमें बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए, क्योंकि हम एक ही स्विच पर या एक ही सॉकेट में बहुत ज़्यादा Electric Current हम यहाँ से ले रहे हैं, जिसकी वजह से बहुत सारे अप्लायंसेस यूज़ होने की वजह से ये वाला पार्ट इसका बहुत ज़्यादा गर्म हो जाता है और उससे कोई ना कोई अप्लायंस ख़राब हो सकते हैं। ठीक है, इसीलिए ये फ्यूज़ बनाए जाते हैं सो that ज़्यादा करंट जैसे ही पास होगा और बहुत ज़्यादा हीट प्रोड्यूस होगी तो उसकी वजह से इनकी वायर्स मेल्ट हो जाएगी, ब्रेक हो जाएगा और ये हमें इंडिकेट कर देंगे, right. Fuses are inserted in all electrical circuits. हर सर्किट में फ्यूज़ ज़रूर होता है, जिससे कि एक लिमिट बन जाए कि इलेक्ट्रिसिटी उसमें से कितना पास हो सकता है। जब एक मैक्सिमम लिमिट बन जाएगी तो करंट जहां उस लिमिट से थोड़ा सा भी ऊपर जाता है तो फ्यूज़ का जो वायर होता है वो मेल्ट होता है और ब्रेक कर जाता है, जिसकी वजह से हमें समझ में आ जाता है कि हम यहाँ से ज़्यादा करंट विड्रॉ कर रहे हैं। ठीक है ना, what can be the reason कहाँ पे बहुत ज़्यादा Electric Current यूज़ होता है। कभी-कभी ऐसा होता है जो वायर्स होते हैं वो आपस में एक दूसरे को टच कर रहे होते हैं। ठीक है, जब एक दूसरे को टच करेंगे तो उसमें बहुत ज़्यादा करंट लेता है वो। ठीक है, जिसकी वजह से यहाँ पे बहुत ज़्यादा करंट यूज़ हो रहा होता है और बहुत ज़्यादा Heating effect यहाँ पे प्रोड्यूस, बहुत ज़्यादा हीट प्रोड्यूस होता है। तो हम अगर जो वायर्स हैं उनमें इंसुलेशन रखें, इंसुलेशन मतलब कवर्ड, ठीक है, इनको अगर कवर्ड रखेंगे तो ये आपस में टकराएंगे नहीं। ठीक है, और ये इंसुलेशन इनकी उतर कब जाती है? जब बहुत तार बहुत ज़्यादा पुरानी हो जाती है, ठीक है, जो भी वायर्स हम यूज़ कर रहे हैं जब वो बहुत ज़्यादा पुरानी हो जाती है तो धीरे धीरे उनका इंसुलेशन उतर जाता है और उतरने की वजह से आपस में जब वो टकराते हैं, टच करते हैं एक दूसरे को, तो वहाँ पे ज़्यादा करंट प्रोड्यूस होता है, ठीक है। चलिए फ्यूज़ देखने के बाद हम देखते हैं यहाँ पे MCB, that is miniature circuit breaker. इसका फुल फॉर्म बहुत बार आ जाता है एग्जाम में, तो इसका आपको फुल फॉर्म पता होना चाहिए। मिनिएचर सर्किट ब्रेकर क्या होता है? ये स्विचेस होते हैं, ज़्यादातर हमारा जो घर का मीटर होता है उसके आसपास लगा हुआ होता है। ये जो स्विच होता है ये रेगुलेट करता है कि कितना करंट हमारे घर के अंदर आ रहा है। जब हम बहुत सारे अप्लायंसेस एक साथ ऑन कर देते हैं तो क्या होता है, बहुत सारा करंट यूज़ होता है, जिसकी वजह से अगर लोड ज़्यादा हो जाएगा, एक मैक्सिमम लिमिट से ज़्यादा करंट अगर यूज़ हो रहा है तो ये सर, ये जो स्विच होता है ये नीचे गिर जाता है। इसको जैसे ऊपर उठा सकते हैं तो ये नीचे गिर जाता है। जब ये नीचे गिर जाता है तो हमें पता चलता है कि यहाँ पे हमने ज़्यादा Electric Current यूज़ कर लिया है या बहुत सारे अप्लायंसेस यूज़ कर लिए हैं। जैसे ही इस स्विच को हम ऊपर करते हैं तो हमारे घर की लाइट्स वगैरह सब कुछ जल जाती है, ठीक है। तो आप देखिए फ्यूज़ और MCB का फंक्शन ऑलमोस्ट सेम ही है, सिर्फ एक डिफरेंस होता है कि MCB होता है एक स्विच, ठीक है, वेयर एज the fuse जो हम यूज़ करते हैं, फ्यूज़ के अंदर वायर होती है जो एक बार बर्न हो जाए, जब वो मेल्ट हो जाती है तो वो ब्रेक कर जाती है और उसमें हमें दोबारा नई वायर लगानी पड़ती है, ठीक है। तो हमारे पास जो फ्यूज़ होता है वो एक तरीके से यूज़ एंड थ्रो होता है, ठीक है, उसको हमें दोबारा नया वायर लगाना ही पड़ेगा। और MCB एक स्विच होता है, एक बार नीचे गिर गया तो उसको हम ऊपर उठा सकते हैं, जो कि हम मैनुअली आराम से कर सकते हैं, ठीक है। तो इस वीडियो में हम लोगों ने ओवरऑल देख लिया है क्या हमारा Heating effect होता है। Electric Current जब पास होता है तो Heating effect प्रोड्यूस होता है, हीट प्रोड्यूस होता है, और ये हीट हर कंडक्टर नहीं करता है, हर वायर नहीं करता है, कुछ ही वायर्स ऐसे होते हैं। और इस Heating effect को यूज़ करके हम बहुत सारे अप्लायंसेस भी यूज़ करते हैं, ठीक है। What is magnetic effect of electric current? Activity 14.5 in which you will take one cardboard, जो हमारा मैच बॉक्स होता है उसका जो आउटर कवरिंग होती है बॉक्स टाइप होता है, उसको हम ले लेंगे and we will wrap an electric wire around it in such a manner, ठीक है। आफ्टर this ये जो वायर है इसकी दोनों तरफ से जो एंड्स होंगे we will connect them with a cell, एक स्विच हम लगा देंगे, ठीक है। और यहाँ पर एक नीडल हम रख देंगे, नीडल होगा कंपास का, मतलब पूरा कंपास ही रख देंगे, ठीक है। Let me tell you some details about the compass. ये जो कंपास होता है it tells us the direction, okay. इसमें नीडल होता है, this is needle, ठीक है, and this needle is made up of magnet.
ओके, अब ये हमेशा ना नॉर्थ साउथ डायरेक्शन में अलाइन करके रखता है अपने आप को। जब हम इसको फ्रीली सस्पेंड करके रखते हैं तो it aligns itself in north south direction. ये ऊपर वाला पार्ट is north and नीचे वाला is south. तो अभी जब Electric Current इसमें से फ्लो नहीं कर रहा है, at that point of time ये नॉर्मली नॉर्थ साउथ डायरेक्शन में अलाइन करके रहेगा। When I pass electric current means इस सर्किट को जब मैं क्लोज्ड सर्किट बना दूंगी, Electric Current इसमें से पास करना स्टार्ट करूंगी, I will see some deflections here. ये जो यहाँ पर हमारे पास कंपास है, इसके नीडल में थोड़ा डिफ्लेक्शन आएगा, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल ये अभी यहाँ पर इस तरीके से अलाइन कर रहा है and there will be deflection in such a manner. आप ये पिंक वाला देखिए, है ना, ये डिफ्लेक्शन है। This shows that the electric current is passed through the wire. तो हमने ये देख लिया फर्स्ट पॉइंट में कि इलेक्ट्रिक वायर से अगर Electric Current पास हो रहा है तो नीडल में डिफ्लेक्शन होगा। फर्स्ट पॉइंट इज दिस, ठीक है। अब हम सेकंड टाइम में क्या करेंगे, we will bring one magnet towards it. ये जो कंपास है, इस कंपास के पास हम एक मैग्नेट लेके आएंगे। Now you must be knowing what are magnets. Magnets वो ऑब्जेक्ट होते हैं जो दूसरे आयरन के ऑब्जेक्ट्स को अपनी तरफ अट्रैक्ट करते हैं, ठीक है। और मैग्नेट में दो मेजर पोल्स होते हैं, one is north pole, second one is south pole. We will see जब हम इस मैग्नेट को इस कंपास के पास लेके आएंगे, then also it will show some deflections. Now this depends हम मैग्नेट का कौन सा पोल इसके पास लेके आ रहे हैं, उसके बेसिस पर इसमें डिफ्लेक्शन होता है। फॉर एग्जाम्पल ये नीडल का नॉर्थ है, ये साउथ है। Now if I bring a magnet जिसका नॉर्थ पोल मैं नीडल के पास लेके आ रही हूँ, तो definitely it will show deflection away from this magnet, क्योंकि like poles repel each other. ये भी नॉर्थ है और ये नॉर्थ है, तो ये दोनों एक दूसरे को अट्रैक्ट नहीं करेंगे, ये रिपेल करेंगे। That is why this needle will go towards that side, तो ये डिफ्लेक्शन शो करेगा। If I bring another pole of the magnet towards north, for example ये वाला, this is south and this one is north. अब साउथ पोल को अगर मैं इसके पास लेके आ रही हूँ तो definitely it will attract towards the pole और ये डिफ्लेक्शन शो करेगा इस डायरेक्शन में, राइट। तो on the basis of these two experiments, actually activity तो एक ही है, it is divided in two parts. First part में हमने देखा that there is deflection in the needle when electric current is passed through the wire, ठीक है। सेकंड पार्ट में हमने देखा कि जब मैग्नेट पोल को हम, मतलब मैग्नेट को लेके आते हैं कंपास के पास, तब भी उसमें डिफ्लेक्शंस होते हैं। तो दोनों केसेस में डिफ्लेक्शन हो रहे हैं। तो अब अगर इन दोनों ऑब्जर्वेशन से हम कुछ इन्फ्रेंस निकालें तो हमें ये इन्फ्रेंस मिलता है कि जब किसी वायर से Electric Current पास होता है तो वो एक मैग्नेट की तरह एक्ट करने लग जाता है।
Here it is written, देखिए हैंस क्रिश्चियन ऑयस्टेड, ये फर्स्ट पर्सन थे जिन्होंने कंपास के नीडल में डिफ्लेक्शन देखा था जब आसपास की वायर में करंट फ्लो कर रहा था। ठीक है, तो this is known as magnetic effect of the electric current. मतलब कि जब हम किसी वायर के थ्रू electric current को फ्लो करवाएंगे, पास करवाएंगे, तो वो मैग्नेट की तरह बिहेव करने लगेगा and this is known as magnetic effect. ठीक है, तो इसी फिनोमिना पर बेस्ड हम एक और एक्टिविटी देखेंगे, that is 14.6, जो हमें समझाएगा कि इलेक्ट्रोमैग्नेट क्या होते हैं। ठीक है, now what we are suppose to do, take around 75 centimetre long piece of insulated. Insulated है मीन्स चाहे उसमें जो वायर है उसके ऊपर प्लास्टिक की कवरिंग हो या क्लोथ की कवरिंग हो, क्या कैसा भी हो, लेकिन वो इंसुलेटेड हो। ठीक है, तो ऐसी हम एक वायर लेंगे and also we will take one iron nail. ध्यान से देखिए, this is iron nail, iron is a metal. ठीक है, अब हम क्या करेंगे, इस नेल के ऊपर बहुत अच्छे से, for example this is the nail, तो नेल के ऊपर बहुत अच्छे से वायर को हम ऐसे करके रैप कर देंगे। ठीक है, बहुत पास पास रैप करेंगे, जितना ज़्यादा पास पास रैप होगा वो उतना अच्छे से उसमें से Electric Current फ्लो होगा, उतने अच्छे से वो मैग्नेट की तरह बिहेव करेगा। ओके, तो this depends हमने कितने टर्न्स लिए हैं और कितना डिस्टेंस पे लिए हैं। ठीक है, अब हम क्या करेंगे, जैसे ये इसकी फ्री एंड्स होंगी जो वायर की, उसमें हम एक सेल के थ्रू इसको कनेक्ट कर देंगे और साथ में लगा देंगे एक switch, like it is shown in this activity. ये हमारे पास एक नेल है, नेल के ऊपर हमने वायर को बहुत अच्छे से रैप कर दिया है। ठीक है, and after that we have connected the wire through this cell और यहाँ पे हमने स्विच लगाया है, that is in on position right now. जैसे ही Electric Current इसमें से पास होना स्टार्ट करेगा, we will put some nails, कील, छोटे छोटे जो नेल्स होती हैं उसको हम इसके पास ही फेंक के रख देंगे। And as soon as we pass the electric current through this, ये सारे नेल्स अट्रैक्ट हो जाएंगे टूवर्ड्स this बड़े वाला नेल। ठीक है, तो अब ये बड़े वाला नेल है, ये क्या बिहेव कर रहा है, कैसा बिहेव कर रहा है, it is behaving like a magnet. तो जब जब इसमें से Electric Current को हम पास करेंगे तब तब ये मैग्नेट की तरह बिहेव करेगा। As soon as we switch it off, हम जैसे ही स्विच ऑफ करेंगे ये सारे नेल्स नीचे गिर जाएंगे। ठीक है, उससे सेपरेट हो जाएंगे। तो इससे हमें एक बात समझ में आती है that there are objects which behave like a magnet when electric current is passed through them, and those objects are known as electromagnets. The name indicates its meaning. Electro means electricity and magnet means magnet. जब हम किसी कॉइल से Electric Current को पास करते हैं तो वो मैग्नेट की तरह बिहेव करता है। अब यहाँ पे कॉइल वर्ड मैंने एक नया ले लिया है, this is nothing, एक आयरन का ऑब्जेक्ट। ठीक है, इसके ऊपर जब हम वायर को बहुत अच्छे से रैप कर देते हैं, this is actually a coil and nothing else. ठीक है, अब हम देखते हैं इस इलेक्ट्रोमैग्नेट का हम यूज़ कहाँ देखते हैं। ये इलेक्ट्रोमैग्नेट सबसे पहली बात डिपेंड करता है इसका मैग्नेटिज्म का पावर कितना है, मतलब ये कितने हैवी ऑब्जेक्ट्स को अपनी तरफ अट्रैक्ट कर पाता है। जितने ज़्यादा वायर के टर्न्स होंगे इसमें उतना ज़्यादा करंट फ्लो करेगा, ठीक है। ये डिपेंड करता है कि हमने मटेरियल कैसा लिया है वायर का, कितने उसमें टर्न्स हैं, ठीक है, कितने डिस्टेंस पर टर्न्स हमने लिए हैं, इन सब चीज़ों के ऊपर मैग्नेट का पावर डिपेंड करता है, ठीक है। तो जितना ज़्यादा स्ट्रॉन्ग मैग्नेट होगा उतना ज़्यादा चीज़ों को ये अपनी तरफ अट्रैक्ट कर पाएगा। तो हम देखते हैं जो क्रेन्स हम यूज़ करते हैं, क्रेन से हम हैवी ऑब्जेक्ट्स को उठाते हैं, तो that also works on the principle of electromagnet, ठीक है। इसको छोड़ के हमारे बेल्स होते हैं, ठीक है, जो हमारे घर में बेल लगे होते हैं, electric bell, that also works on the principle of electromagnets. इसके बाद जो जंक्स को सेपरेट करने के लिए जो मैग्नेटिक मटीरियल होते हैं, जो मैग्नेटिक मटीरियल होते हैं उसमें से हमें जंक्स को सेपरेट करना है, तो हम इलेक्ट्रोमैग्नेट की हेल्प से जितना भी मैग्नेटिक उसमें पार्टिकल्स हैं उसको सेपरेट कर सकते हैं, ठीक है। इसके बाद कभी एक्सीडेंट के दौरान हो जाता है कि आंखों के अंदर या बॉडी के किसी पार्ट में कुछ भी मैग्नेटिक या कोई भी मटेरियल चला गया है जो कि मैग्नेट की हेल्प से उसको हम सेपरेट कर सकते हैं, तो भी हम इलेक्ट्रोमैग्नेट्स का यूज़ करते हैं in order to separate the magnetic material जो कि एक्सीडेंटली हमारे बॉडी के अंदर चला गया है, ठीक है। तो I hope आपको इलेक्ट्रोमैग्नेट की मीनिंग समझ में आ गई होगी। अब हम देखेंगे what is electric bell और वो किस प्रिंसिपल पर वर्क करता है, ये तो हमने पहले ही डिस्कस कर लिया है। This works on the principle of electromagnet. So first of all we will see इस सर्किट में क्या क्या चीज़ें हम लोगों ने ली हैं। देखिए ये एक इलेक्ट्रिक बेल है जिसमें दिस इज़ मेटल बॉब, इसको हम कहेंगे bob, right, and this one is metal hammer, ये भी आयरन का ही बना हुआ होता है। After that we have used this wire, okay. Wire के बाद यहाँ पर दो सेल्स लगे हुए हैं। बिफोर द वायर यहाँ पे आप देखेंगे इलेक्ट्रोमैग्नेट्स लगे हुए हैं, मतलब दो कॉइल्स हैं। ये पूरा एक आयरन का ऑब्जेक्ट है और इसके ऊपर वायर्स रैप की हुई है, तो हमारे पास दो कॉइल्स हैं, ठीक है। अब इसके वर्किंग कैसे है वो मैं आपको यहाँ पे समझाती हूँ। सबसे पहले आप देखिए यहाँ पे एक ये नेल है, नेल से एक इलेक्ट्रिक वायर कनेक्टेड है, ठीक है। नेल से जो इलेक्ट्रिक वायर कनेक्टेड है ये कनेक्टेड है एक सेल से, मतलब दो सेल से, and then this wire is again getting connected with the coil. आपस में दोनों कॉइल से सेम वायर कनेक्टेड है। आफ्टर that ये वायर कनेक्टेड है यहाँ पे एक मेटल की स्ट्रिप से, ये है स्ट्रिप, ठीक है। यहाँ पे मैं लिख देती हूँ दिस इज मेटल स्ट्रिप. अब यहाँ पर क्या होता है, जैसे ही हम Electric Current पास करवाते हैं इस वायर के थ्रू, क्योंकि यहीं पर सेल्स लगे हुए हैं, तो ये वायर से Electric Current पास होगा और ये पास हो हो के कहाँ पर चला जाएगा, इस कॉइल पर।
ये कॉइल है, इसका मतलब जैसे ही Electric Current पास होगा ये इलेक्ट्रोमैग्नेट की तरह बिहेव करने लगेगा, मतलब ये मैग्नेटिज्म शो करेगा। जैसे ही ये एक मैग्नेट की तरह बिहेव करेगा तो दिस मेटल स्ट्रिप, ये वाला जो मेटल स्ट्रिप है ये इस मैग्नेट की तरफ बढ़ जाएगा, राइट। मैग्नेट से ही अटैच्ड है एक ये हैमर। जैसे ही ये स्ट्रिप मैग्नेट की तरफ जाएगा, मतलब ये फ़िलहाल इस पोजीशन में है, यहाँ से थोड़ा सा आगे चला जाएगा मैग्नेट की तरफ टच करने के लिए, और उसके साथ साथ जैसे ही स्ट्रिप आगे जाएगा तो ये भी आगे जाएगा and it will strike this bob. जैसे ही ये बॉब पर स्ट्राइक करेगा तो क्या होगा, एक आवाज़ आएगी टन, जैसे हम लोग को हमेशा सुनाई देती है जब भी हम किसी का बेल बजाते हैं। अब आप ये तो समझ गए हैं कि यहाँ पे एक आवाज़ आई है। अब आप ये भी समझिए कि एक बार स्विच हम ऑन करते हैं तो हमें एक बार ही आवाज़ आती है, उसके बाद दोबारा सब शांति हो जाती है। Again we have to switch on so that दोबारा हमको आवाज़ आए। तो ऐसा कैसे होता है कि एक बार आवाज़ होके दोबारा वो अपनी पोजीशन में चला जाता है सब कुछ। देखिए, जैसे ही हम, मैंने आपको अभी समझाया था, ये मेटल स्ट्रिप जैसे ही इलेक्ट्रोमैग्नेट की तरफ जाता है तो it maintains a distance from this nail. यहाँ पे नेल है, नेल के साथ वायर लगी हुई है, है ना। अब ये यहाँ पर कनेक्टेड था, लेकिन जैसे ही ये आगे बढ़ेगा तो यहाँ पे डिस्टेंस आ जाएगा, there will be distance between the nail and this strip. तो जैसे ही इन दोनों में डिस्टेंस होगा तो यहाँ से वायर जो से करंट फ्लो करना, अब ये मतलब सर्किट ऑफ हो गया है, ये सर्किट ओपन हो जाएगा, क्योंकि करंट जो यहाँ से फ्लो कर रहा था वो अब फ्लो करना बंद हो जाएगा क्योंकि हमने स्विच ऑफ कर दिया है। दैट इज़ वाई एक बार हम स्विच ऑन करते हैं तो because this strip is totally connected with this nail, तो इस पर इफेक्ट होता है, वो मैग्नेटिक इफेक्ट हमें दिखाई देता है। जैसे ही ये थोड़ा सा डिस्टेंस मेंटेन करता है, थोड़ा सा दूर हो जाता है, तो करंट उसमें से फ्लो नहीं करता है एंड then ये मैग्नेट की तरफ अट्रैक्ट नहीं होता है, ये उसके बाद अपनी पोजीशन में दोबारा चला जाता है। दोबारा हम सेकंड टाइम स्विच ऑन करेंगे, दोबारा सेम प्रोसेस होगा, यहाँ से वायर से Electric Current पास होगी। Electric Current पास होने की वजह से ये इलेक्ट्रोमैग्नेट दोबारा मैग्नेट की तरह बिहेव करेगा और ये इस स्ट्रिप को दोबारा अपनी तरफ अट्रैक्ट करेगा। जैसे ही अट्रैक्ट करेगा ये हैमर इस गोंग के ऊपर स्ट्राइक करेगा, स्ट्राइक करने के बाद उसमें से हमें दोबारा आवाज़ आएगी, राइट। तो इस तरीके से हम देखते हैं कि हमारा इलेक्ट्रोमैग्नेट वर्क करता है in an electric bell. And this is the most important topic of class seventh. ये एग्जाम में आता ही आता है, इलेक्ट्रिक बेल का डायग्राम एंड उसकी वर्किंग, इट डेफिनेटली कम्स। तो आप इसकी बहुत अच्छे से प्रिपरेशन करके रखिएगा क्योंकि ये क्वेश्चन आने ही वाला है, ठीक है। नेक्स्ट वीडियो में we will be discussing about the question answers of this chapter. तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक bye bye, take care and thanks for watching.